Hello guys, welcome to our YouTube channel English Honours Hub. I hope आप सब ठीक होंगे। आज की वीडियो में हम semester 4 DSC 11 Indian writing in English की poem an Indian love song करने जा रहे हैं, जिसको sarojini naidu ने लिखा है। तो आइए सबसे पहले पोएट के बारे में जानते हैं। sarojini naidu का तो नाम आपने सुना ही होगा, ये बहुत ही जानी मानी फ्रीडम फाइटर रह चुकी हैं और साथ ही साथ ये एक पॉलिटिशियन और पोएट भी थी। sarojini naidu ने हमारी इंडियन इंडिपेंडेंस मूवमेंट में बहुत ही एक बेहतरीन रोल प्ले किया है। इन्हें ज़्यादातर जाना जाता है नाइटिंगेल ऑफ इंडिया नाम से। नायडू की पोइट्री बहुत ही ब्यूटीफुली कैप्चर करती है इंडियन कल्चर को, उसके स्ट्रगल्स को और एस्पिरेशंस को। और इन्हों ये आज भी जनरेशन्स को इंस्पायर करती है। इनके वर्क्स जनरेशन टू जनरेशन लोगों को इंस्पायर करते हैं। इनके पोम के अंदर हमें इमेजरी, पेट्रियटिज्म और सोशल कमेंट्री देखने को मिलती है। सो आइए अब हम शुरू करते हैं अपनी poem an indian love song. ये एक कन्वर्सेशन है एक मैन और उसके बिलव्ड के बीच में। मैन को ही से रिप्रेजेंट किया गया है और उनके बिलव्ड को शी कहा गया है। और इसके अंदर sarojini naidu ने बहुत ही फैंसी लैंग्वेज यूज़ की है, जो कि मॉडर्न पोइट्री के हिसाब से थोड़ी अलग हटके है। सो अब हम शुरू करते हैं। पहले ही कहते हैं, lift up the veils that darken the delicate moon of thy glory and grace, withhold not O love from the night of my longing the joy of thy luminous face. So जो, अ, ही है वो अपनी बिलव्ड से कहते हैं कि अपना जो चाँद सा चेहरा है उस पे से पर्दा हटाओ, जिससे कि वो उनके, उनका जो ब्यूटीफुल सा फेस है, जो बहुत ही ग्लोरियस है, बहुत ही चमकता हुआ चेहरा है, वो देख सके, उनके चेहरे की ब्यूटी देख सके। Give me a spare of the scented cuirass guarding thy pinioned curls. और वो कहते हैं कि तुम मुझे अपने जो बालों में जो तुमने फूल लगा रखा है वो मुझे उधार दे दो, या फिर और a silken thread from the fringes, या फिर अपनी एक ड्रेस का एक टुकड़ा मुझे दे दो। That trouble the dream of thy glimmering pearls, जिससे कि वो as a token of remembrance रख सके, जिससे कि जिसे देखने के बाद उनको अपनी बिलव्ड की याद आए।
Faint grows my soul with thy tresses perfume and the song of thy anklets caprice. तो जो ही है उनको अपने बिलव्ड की जो हेयर की खुशबू होती है वो बहुत ज़्यादा पसंद है और जो पायल की आवाज़ है वो बहुत ज़्यादा पसंद है। Revive me I pray with the magical nectar that dwells in the flower of thy kiss. और फिर जो मैन है वो अपनी बिलव्ड से डिमांड करते हैं एक किस का कि तुम्हारी किस ही अब मुझे रिवाइव कर सकती है। सो, explanation आप पढ़ सकते हैं नोट्स से, नोट्स आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएंगे। फिर शी रिप्लाई में कहती है how shall I yield to the voice of thy pleading, कि मैं तुम्हारी जो तुम मुझसे मांगना चाह रहे हो वो मैं कैसे पूरा कर सकती हूँ। How shall I grant thy prayer, तुम्हारी जो प्रेयर है उसको कैसे ग्रांट कर सकती हूँ। और give thee a rose red silken tassel a scented leaf from my hair, और कैसे तुम्हें अपनी ड्रेस का एक टुकड़ा दे सकती हूँ या फिर अपने बालों में से कोई लीफ या फिर फ्लावर दे सकती हूँ। और fling in the flame of thy heart's desire the veils that cover my face, और कैसे अपने चेहरे से ये घूंघट हटा सकती हूँ जिससे कि तुम मेरा फेस देख पाओ। Profane the law of my father's creed for a foe of my father's race, अगर मैंने ऐसा कुछ किया तो ये मेरे फादर के कम्युनिटी के बिल्कुल ख़िलाफ़ होगा और ऐसा होगा जैसे कि मैं अपने फैमिली बिलीव्स को तोड़ रही हूँ। Thy kinsmen have broken our sacred altars and slaughtered our sacred kine, और जो हमारी कम्युनिटी के बीच के जो लोग हैं उनकी वजह से हमारा जो रिलेशनशिप है वो आगे नहीं बढ़ सकता है। एक्चुअली बात ये है कि ये ही और शी दोनों ही अलग-अलग कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं, एक हिंदू है और एक मुस्लिम है, और इन दोनों ही कम्युनिटीज़ के बीच में टेंशन चल रही है जिसकी वजह से शी ये मना कर रही है कि मैं तुमसे, तुम जो म-, मुझसे डिमांड कर रहे हो वो मैं तुम्हारी डिमांड पूरी नहीं कर सकती हूँ। अगर मैं ऐसा करूँगी तो ये मेरे फैमिली के बिलीव्स के ख़िलाफ़ होगा और मेरी कम्युनिटी के अगेंस्ट होगा। The feud of old faiths and blood of the old battles sever thy people and mine. So वही चीज़ ये कह रही है। तो अब आगे की लाइंस में फिर ही इनका जवाब देते हैं। तो वो कहते हैं what are the sins of my race beloved, कि मेरी कम्युनिटी की गलती क्या है beloved. What are my people to thee, और मेरे लोग, मेरी जो कम्युनिटी है वो तुम्हारे लिए इतने मायने क्यों रखती है। And what are thy shrines and kine and kindred, what are thy gods to me, और ना ही तुम्हारी कम्युनिटी मेरे लिए कोई मायने रखती है।
Love recks not of feuds and bitter follies of stranger, comrade or king. Love हर एक चीज़ से, इन सारी चीज़ से बहुत ही ऊपर है और लव किसी भी बाउंड्री का मोहताज नहीं है। लव सारी चीज़ें ख़त्म कर सकता है और तुम्हें जो कम्युनिटीज़ है हमारे पर्सनल रिलेशनशिप के बीच में तुम्हें हमारी कम्युनिटीज़ को बीच में नहीं लाना चाहिए। Alike in his ear sound the temple bells and the cry of muezzin. और मेरे लिए तो हर एक कम्युनिटी इक्वल है और जो चाहे घंटियों की आवाज़ हो या फिर म्यूजिन के क्राई, सब मेरे कानों के लिए बिल्कुल सेम है और बिल्कुल ब्यूटीफुल है दोनों ही। For love shall cancel the ancient wrong and conquer the ancient rage. और लव में इतनी ज़्यादा ताकत है कि वो सारी एंशिएंट रॉन्ग्स जो है, जो भी कम्युनिटीज़ के बीच में टेंशन चल रही है, उसको भी वो कॉन्कर कर सकता है। Redeem with his tears, tears the memoried sorrow that swelled a bygone age. So love के पास इतनी ज़्यादा ताकत है कि वो सारी चीज़ों को फिक्स कर सकता है और जो टेंशन चल रही है उसको भी ख़त्म कर सकता है। सो, यहीं पे पोएम ख़त्म हो जाती है। अब हम themes देखते हैं। पहली थीम है forbidden love and societal constraints. So central theme जो है वो रिवॉल्व करती है अराउंड लव स्टोरी दो इंडिविजुअल की और दोनों ही अलग-अलग कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं। एक हिंदू है और एक मुस्लिम है और इनका लव आगे इसीलिए नहीं बढ़ पा रहा है क्योंकि इनकी कम्युनिटी के बीच में कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है और फैमिलीज़ और ट्रेडिशंस अलग-अलग होने की वजह से इनका लव आगे नहीं बढ़ पा रहा है, इनका रिलेशनशिप आगे नहीं जा पा रहा है। दूसरा है अर्निंग एंड डिज़ायर। तो इतने सारे सोसाइटल बैरियर्स के बावजूद भी जो स्पीकर है मेल लवर, वो अपना इंटेंस लव शो करता है अपनी बिलव्ड के लिए और वो बोलता है कि लव हर एक चीज़ को फिक्स कर देगा। थर्ड है the power of love to transcend differences. Speaker बोलता है कि लव किसी भी रिलीजियस या सोसाइटल बाउंड्री से बंधा हुआ नहीं है। लव के अंदर इतनी ताकत है वो कि वो इन सारी चीज़ों को सही कर दे और हमारा जो लव है वो भी आगे बढ़े। सो, यहीं पे हमारी वीडियो ख़त्म होती है। अगर आपको अच्छी लगी हो तो like, comment, share and subscribe करना ना भूलें। Thanks for watching.
खत्म, bye bye, tata, good bye.